हाय दोस्तों, मेरा चैनल पे आपका स्वागत है। आज मैं आपको बोम्बिल का चटनी बना के दिखाऊँगा, जो बंगाली में इसको लटका शुटकी भी बोलते हैं और महाराष्ट्र में इसको बोम्बिल बोलते हैं। आज मैं आपको Sukha Bombil ka chatni बना के दिखाने वाला हूँ दोस्तों। देखिए, मैं कढ़ाई में तेल डालने वाला हूँ, अभी डाल दिया हूँ। मैं टमाटर दे के प्याज, कच्चा मिर्ची और बोम्बिल और लहसुन। लहसुन को मैंने पीसा नहीं है, छील के उसको कूट लिया है। और देखिए, मैं कढ़ाई में अभी तेल डाल के प्याज डाल दिया हूँ। अभी इसमें मैं बोम्बिल भी डाल देंगे, थोड़ा एक दो मिनट ये करके फ्राई करके। ये चटनी आप रोटी के साथ, गरम गरम भात के साथ खाइए दोस्तों, आपको दूसरा और कोई चीज़ का ज़रूरी नहीं है। आप इससे ही आप बहुत अच्छा से भात खा सकते हैं या रोटी खा सकते हैं। रोटी हो, पराठा हो, ये बहुत टेस्टी बनता है दोस्तों, आप बना के देखिएगा। मैं इसको बोम्बिल को तीन चार पानी में धुलाई किया अच्छा से गर्म पानी से, तो उसमें जो एक गंदा बास होता है वो निकल जाएगा दोस्तों। आप भी करके देखिएगा, ये बहुत स्वाद होता है। इसको मैं अभी दो पाँच पाँच मिनट अच्छा से फ्राई करेंगे कम आंच पे। मैं चार टमाटर लिया हूँ, एक प्याज लिया हूँ, छः सात कच्चा मिर्ची लिया हूँ दोस्तों, और दस बारह कली लहसुन का लिया हूँ, और उसको मैं कूट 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 लिया हूँ मतलब। देखिए, उसको मैं पीसा नहीं हूँ, ऐसा आप बनाइए अलग सा टेस्ट आएगा, पीस के भी बना सकते हो अलग सा टेस्ट आएगा, लेकिन ये वाला बहुत टेस्टी होता है दोस्तों। ये महाराष्ट्र का स्टाइल का है, ये मराठी लोग बहुत खाते हैं महाराष्ट्र में, मैं इसलिए आपको बना के दिखा रहा हूँ। इधर में ये बहुत फेमस है सूखा मच्छी, सबका घर घर में आपको मिलेगा। तो ये मराठी लोग ऐसे खाते हैं, तो मैं मराठी टाइप का आपको बना के दिखाया हूँ। इसमें मैं अपने हिसाब से नमक डाला हूँ, आप अपना हिसाब से डालिएगा। हल्दी डाला है, बस इतना ही मसाला दोस्तों, और कुछ नहीं, ना धनिया पाउडर, ना मिर्ची पाउडर, ना कोई गरम मसाला, कुछ नहीं, सिर्फ हल्दी या नमक। और बाकी सब मैं ले लिया हूँ प्याज, कच्चा मिर्ची, लहसुन, टमाटर, बस इतना ही। इसको आप एकदम ढक के कम कम आंच पे इसको कम से कम दस पंद्रह मिनट इसको पकाएंगे, और लास्ट में उतारने का टाइम पे धनिया पत्ता देंगे। आप खा के मुझे कमेंट करके दोस्तों बताइएगा प्लीज़। आप लोग कमेंट भी नहीं करते, सब्सक्राइब भी नहीं करते, आप सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा दोस्तों, मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा तो। देखिए बन गया मेरा Sukha Bombil. अब इसमें मैं धनिया पत्ता डालने वाला हूँ दोस्तों। देखिए धनिया पत्ता डाल देंगे। इसको एक से दो मिनट बस पूरा तेज आँच आँच में फ्राई करिएगा, क्यों धनिया पत्ता सीजने का कोई ज़रूरी नहीं है। देखिए बन गया मेरा Sukha Bombil. आप इसको गर्म भात के साथ, पराठा के साथ, रोटी के साथ, आप जो चीज़ के साथ खाइए, इसका साथ आपको दूसरा भाजी का बिल्कुल ज़रूरी नहीं है दोस्तों। चलिए मिलते हैं अगला वीडियो पे। आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब भी करिए दोस्तों, और कमेंट करके बताइए आपको कैसा लगा दोस्तों। चलिए बाय दोस्तों।